डिस्क्लेमर, ये आर्मी कंजस्टेड बेस पर ज़्यादा अच्छे से काम करेगी। अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि मैं रेड मेडल से क्या परचेज करने जा रहा हूँ। 7 बलून्स, एक स्टोन स्लैमर और एक रेज स्पेल्स, बस इतना ही। और मैं आपको अपनी आर्मी दिखाता हूँ, आप पॉज करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तब तक आप Polomax gaming को सब्सक्राइब क्यों नहीं कर देते? सबसे पहले 3-3 लाइटनिंग से 2 एयर डिफेंस डाउन। जैसे 2 एयर डिफेंस डाउन होंगे हम अपने स्पैम कर देंगे सारे इलेक्ट्रो ड्रैगन्स साइड में, ऐसे इस तरह से कुछ। बीच में डाल देंगे stone slammer, king, queen, warden और 4 बलून्स। फिर आएगी रेड स्पेल्स की बारी, क्योंकि रेड स्पेल्स में रह के इलेक्ट्रो ड्रैगन बहुत तगड़ी वैल्यू में निकाल के देने वाले हैं। और ये परफेक्ट फ्रीज, सेज मशीन से ट्रुप निकलते ही तुरंत रेंज स्पेल। रेंज स्पेल से क्या होगा कि ये बहुत तगड़ी वैल्यू निकाल के देंगे। अब देखो सारे ट्रुप बीच में ही जाएंगे और क्या ही देखो तबाही मचेगी यहाँ पे, आप ही सब देखना अब। और आप लोग टाइम की तरफ देखो, अटैक तो हमारा ख़त्म ही होने वाला है, लेकिन टाइम हमारा लगभग 2 मिनट के आसपास बचा हुआ है। यानी ये अटैक तो बहुत ही ओपी चला गया इस बार। और ये हमारा पहला अटैक 3 स्टार। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट अटैक की तरफ, देखते हैं बेस कैसा मिलेगा ना। ये बेस तो इन्फर्नो आइलैंड है, इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, ऐसे बेस में अटैक आप मत ही करना इस आर्मी से। अब देखते हैं, चलो ये बेस थोड़ा सही लग रहा है। अगर आपको मल्टी इन्फर्नो मिलता तब तो इस बेस में बहुत आसान होता है, लेकिन इसमें सिंगल है, लेकिन तब भी देखना 3 स्टार कैसे हो जाएगा इसमें। पहले की तरह 6 लाइटनिंग से 2 एयर डिफेंस हमने डाउन कर दिए हैं। अब वही स्पैम कर देंगे हम दोबारा अपने इलेक्ट्रो ड्रैगन्स पहले की तरह। मुझे इस वजह से सही लगा तो मैंने इधर स्पैम कर दिया इलेक्ट्रो ड्रैगन। और बीच में से स्टोन स्लैमर, किंग, क्वीन, बुढ़ा यानी सॉरी वार्डन, 2 रेज स्पेल डिप्लॉय कर देंगे हम वो इलेक्ट्रो ड्रैगन्स के लिए। और जैसे ही हमारा स्टोन स्लैमर फटेगा फिर दोबारा हम एक और रेज स्पेल वहाँ पे डिप्लॉय करेंगे। ये फटने के बाद तुरंत आ जाएगा एक रेज स्पेल, ताकि देखो कितनी अच्छी वैल्यू निकाल के देगा ये हमारे मतलब जितने भी बलून्स आएंगे।
अब देखो बेस में कुछ ज़्यादा खास बिल्कुल बचा हुआ है नहीं। अब सिंगल इन्फर्नो और ईगल बचा हुआ है, वो भी क्वीन अपनी एबिलिटी में दोनों निकाल देती है कुछ ऐसे। और ये बेस भी कुछ पिछली बार की तरह ओवर पावर तरीके से 3 स्टार हुआ है। अब हम आ गए अपने तीसरे अटैक की तरफ। अब मुझे खास ज़्यादा आपको बताना पड़ेगा नहीं, क्योंकि पहले की तरह ही सेम अटैक होने वाला है ये। पहले 6 लाइटिंग से 2 एयर डिफेंस डाउन करने हैं और फिर उसके बाद पूरी आर्मी स्पैम।
But it goes so fast, all tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay my life, standing on rainbows, playing it cool.
फिर पहले की तरह 2 रेज स्पेल आ जाएंगे ड्रैगन्स के लिए। और इधर मैं स्टोन स्लैमर को डालना ही भूल गया था। सबसे बड़ी गलती ये हो गई थी कि मैंने फ्री स्पेल को स्टोन स्लैमर समझ के वहाँ पे डिप्लॉय कर दिया बेस के बाहर। ये अटैक भी हमारा अच्छा खासा जा ही रहा था, लेकिन इस अटैक में हमारे पिछले 2 अटैक से ज़्यादा टाइम लग गया था। मैंने इस वीडियो को थोड़ा स्पीड अप कर दिया क्योंकि आपको पता है इलेक्ट्रो ड्रैगन कितना स्लो होते हैं। और इस अटैक में सबसे ज़्यादा परेशान करा बिल्डर हट ने, क्योंकि यार आधे ज़्यादा टाइम तो यार बिल्डर हट खा गया, इसलिए मुझे अटैक ज़्यादा कुछ खास लगा नहीं। फिर भी 3 स्टार तो 3 स्टार ही होता है, हमारा भी 3 स्टार हो गया आराम से।